तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं धेर सारे गैजट्स के साथ एक दुनिया का सबसे छोटा सा ड्रोन जिने आप चाहो तो एमेजन या फिर आनलाइन स्टोर से परचेस कर सकते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को करके सबस्क्राइब बाजू में आने वाले बेल आइकॉन को भी आल पर रखे हैं ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहे पिक्सल बर्ट्स गूगल की बनाई हुई खास एर बर्ट्स है जिसमें आपको काफी सारे स्मार्ट फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जी हाँ क्यूंकि इसका डिजाइन काफी यूनीक होता है और ये आपके कानों में कमफरडेबली काफी आसानी से फिट हो जाता है जिसे आप अपने मुबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं जिसके बाद आप इसमें मुजिक को हाई कौलीटी के स्पीकर के साथ सुन पाएंगे और बस इतना ही नहीं इसमें आप incoming calls को receive करके noise cancellation feature के साथ calls पर clearly बात कर पाएंगे और साथी इन air birds में आप किसी भी language को translate करके भी सुन सकते हैं और इन birds की Bluetooth range भी काफी दूर तक होती है और इसकी battery life की बात करें तो ये birds आपको लगबग 5 घंटे तक की battery life provide करते हैं जिसे आप discharge होने पर इसके case में रखकर आसानी से charge कर सकते हैं तो guys आपको ये birds कैसे लगए हमें please comment करके बताना ना भूले वैसे तो printing machines काफी बड़े होते हैं मैं उन text to printers की बात नहीं कर रहा यानि कि मैं कपड़ों पर print करने वाले printers की बात कर रहा हूं जो काफी महेंगे आते हैं जिसे कि उसे हर कोई खरीद नहीं सकता तो इसी situation को ध्यान में रखते हुए इस खास portable और दुनिया के सबसे छोटे से printer को बनाया गया है जिसका size सच में काफी छोटा होता है जिसे आप अपने bag में भी आसानी से रख सकते हैं तो आप बात कर लेते हैं इसे use करने की तो आपको पहले अपने android और फिर ios mobile से इस printer को wifi के जरीए connect कर लेना है और साथी आपको इसके official application को भी अपने mobile में download कर लेना होगा जिसके बाद आप इस app के जरीए text image को upload करके आपको print होने वाले surface पर इस printer को रख कर slide कर देना है जिसके बाद आपकी upload हुवी text कुछी seconds में print हो जाएगी और आप इसे काफे सारे surface पर इस्तिमाल कर सकते हैं जैसे कि clothes, wooden, plastic, mobile back cover, papers और यहां तक की skin पर भी print कर सकते हैं और इसकी battery भी आपको लगातर 6 गंटे तक battery life प्रोवाइड करती है जिसे आप charge खत्मोंने पर फिर से recharge करके इस्तिमाल कर सकते हैं तो guys अगर आप भी किसी भी चीज़ पर printing करना चाते हैं तो यह device आपके लिए एकदम perfect choice होगी जट अल्टरा guys वैसे तो market में drones तो काफी दरा के available होते हैं लेकिन जैसे जैसे उनके features बढ़ते हैं तो वैसे ही उनका size भी बढ़ता चला जाता है यानि कि जितने अच्छी features के drone को आप purchase करेंगे तो उनका size भी उतना ही काफी बढ़ा होता है तो अगर आप एक छोटी से drone की तलाश में है तो एक बार इस खास जट अल्टरा drone को देख लीजिए क्यूंकि ये दुनिया का पहला सबसे छोटा सा और हलका drone है जिसे मोटा कमनी ने तयार किया है जिसे आप अपने घर में और बाहर आसानी से उड़ा सकते हैं इसे कंट्रोल करने के लिए इसके साथ आपको एक रिमोट कंट्रोल भी दिया जाता है जिसका इस्तिमाल करके आप इस drone को कंट्रोल कर पाएंगे और इस drone में एक छोटा सा हाई कॉलिटी वाला क्यामरा भी इन बिल्ट होता है जिसके live recording को आप अपने mobile में easily देख सकते हैं और इस drone से आप काफी सारे अतरंग स्टन्स को भी कर पाएंगे कुछ इस तरह से और इस drone में 3-speed और 6 xyroscope इन बिल्ट होते हैं जिसे आप 100 feet तक की range में लगबग 5 मिनट तक उड़ा सकते हैं और इस drone से खेल कर होने के बाद आप इस drone को इसके controller में आसानी से रखकर अपने bag में carry कर सकते हैं तो आपको ये छोटा सा drone कैसा लगा हमें प्लीज कॉमेंट करके बताना ना भूले शेफ मैन, फ्रेंड्स आपके घर में फ्रिश तो जरूर होगा यहोगा तो उनका size तो आपको पता ही है कि वो कितने बड़े होते हैं लेकिन उनके size के हिसाब से वो बने होते हैं home use के लिए तो आप आप देखिए portable छोटे size वाले एक car freezer को जिसमें आपको 4 लीटर तक की storage capacity देखने को मिल जाती है यानि कि आप इसमें छोटी छोटी 6 क्यानों को आसानी से रख सकते हैं और इसमें आप खाने के चीज़ों को भी बड़े आसानी से रख सकते हैं और इसे power on करने के लिए आपको इसकी पिछले हिस्से पर एक on-off switch दिया जाता है जिसे switch करके आप इस fridge को power on कर सकते हैं और इसमें आपको दो temperature modes भी मिलते हैं यानि कि अगर आपको खाने की चीज़ को गर्म करना है तो आपको इसे hot पर switch कर देना है और अगर आपको cold temperature चाहिए हो तो आपको इसे cold पर switch कर देना होगा जिसके बाद आपकी मन पसंद drinks cold हो जाएगी और इसकी power source की बाद करें तो इसे आप दो तरीके से power source दे सकते हैं एक है DC 12 volt जिसे आप अपने कार में लगा कर इसे on कर सकते हैं और दूसरा AC 110 volt जिसे आप अपने घर में इस्तिमाल कर सकते हैं तो आपको इस fridge पसंद आ चुका है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए अटमोफ तो अगर आपके घर के सामने खुबसुरत नजारे नहीं हैं और आप सुबह उटकर नए-नए नजारे देखना पसंद करते हैं तो आप इस smart window को अपने घर पर लगा सकते हैं जो अपने साथ एक भैतरिन डिस्प्ले रखता है वो भी 4K Ultra HD quality में जिसमें आप काफी सारे खुबसुरत नजारे को शोग कर सकते हैं और इसे कंट्रोल करने के लिए इसे आपको अपने smart phone से connect कर लेना है जिसके बाद आप इस multiple windows में 1000 से भी ज्यादा 4K images को और वीडियो को शोग कर सकते हैं और साथी इसमें आपको vibrate यानि की base full speakers भी दिये जाते हैं और इसकी connectivity की range भी काफी धूर तक होती है जिसे आप अपने घर पर ना होने के बावजूद भी कंट्रोल कर सकेंगे और इसका खास फीचर ये है कि इस window में एक hidden CCTV क्यामरा भी inbuilt होता है जो लाई वीडियो आपको अपने mobile में send कर देता है जिसे कि आप अपने mobile से कही से भी अपने घर पर निगरानी कर सकते हैं तो गाईज आज की वीडियो आपको कैसी लेगे हमें प्लीज कमेंट करके बताना ना भूले और साथी अगर आपको ये वीडियो पसंद आच चुकी है तो उसे like and share भी कर दीजे और अगर आप हमारे चैनल के नए वीजिटर हैं तो चैनल को करके सबस्क्राइब आजू में आने वाले बेल आइकाउन को भी आल पर रखिए ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियो इसकी नौटिफिक्शन आपको मिलती रहे तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ अब तक के लिए टेक केर